ये कहानी है मद्रप्रदेश के इटा बेड़ी की। पहले यहां बहुत यास संक्या में यादो समुदाय के लोग रहते थे। लेकिन विगत कई वर्सों से बेड़ी विरान है। अब यहां जाने में भी किसी की हिम्मत नहीं होती। माना जाता है कि यहां भूतों का साया है जो गया वो कभी जिन्दा लोटकर नहीं आया। दरसले बेड़ी खरकोंजीला बुख्याले से 37 किलोबिटर दूर छोटी कसरावत और कसरावत के बीच मौजुद है। गाउं के लोगों का माना है कि एक जमाने में इस बेड़ी पर य पहिलाएं और पुरुष एक दिन में माडू जाकर वापस लोटाते थे। लेकिन देखते ही देखते ये बेड़ी पूरी तरह विरान हो गई। पहले यहां बड़ी बड़ी इटों से बने मकान थे। इन मकानों का मलवा आज भी यहां पड़ा हुआ है। इसलिए इसे जादों ने बताया कि इस बेड़ी पर आज भी बड़े साइच की इटेते की जा सकती है। बेड़ी के नीचे धन भी दबा हुआ है। हीरालाल पटेल ने बताया कि पहले ये बेड़ी काउं हुआ करती थी। फिर एक बीमारी आने के बाद काउं खाली हो गया। वे बताते हैं कि धन 13 और 14 के दिन बेड़ी पर अपने आप दियें जलते हैं। कुछी साल पहले पाटतार समाज की कुछ लोग भी धन निकालने के लिए यहां गए थे। लेकिन उनमें से एक विक्ति की जीप काड़ दी गई। गाउं के विपिन पवार ने बताया कि पहले ये छेतर मुगलों के अधीन था। मुगल इस बेड़ी पर कुछ संपती रखकर गए हैं। कहते हैं कि बली देने से उस धन को निकाला जा सकता है। छोटी कस्रावत की ताज मुहमत ने बताया है कि बाहरी छेतरों के कई लोग रात के समय धन निकालने यहां आते हैं। लेकिन बेड के नाम से जाना जाती है और मुगल काल में एसा कहते हैं कि यहां चारण लोग रहते थे कवली समाज के लोग आगे गाउं गवला तो लोग यहां पर पशुधन खेती बाड़ी करते थो और चुकि पशुधन के चलते हैं उनके बाद दूद दही की बहुत परियापत मात्र करते हैं कि जो भी इटे लेने के वाज तक वापिस निया है इस हाल पाद काल गीरा वो बिमारी आने लग गई फिर वो गाउं खाली हो गया वहां दन की प्रयापते है आज भी चोकी दार है चोटी कसराओ उसको पजार मिलती सरकार सरफ से और धन तरश पर प्या धन तरश किसमत वाले को दिखे दिए वहां पर जीवाली के तारी है एक हास्ता हुआ है लेए बहुत पुराना हुआ तब बहुत पर परना हुआ तो गई थे हैं से पाथिजार लो इसकी जीव निकाल दी थी पहले मुगल कुछ समपत्ती वहां पर रख्य गाय थे बली देने से वह निकलता है। और बली वह पईसा निकाला तो नहीं आज तक वहाँ पर कान्ड हो चुके है। पर यह वह इनपासी वली चीजे है कि वहाँ से पैसा नहीं नीकल सकता है। घठना है हुईकि बच्चे को जैसे बली देते हैं या वो जोड़ा मांग़ता है। तो यह चीजे सुनी हुई हैं, क्योंकि मैं भी आना कि इतनी उम्र का इंसान नहीं हूँ, सुनी हुई ही चीजे हैं, और यह आने की सच के बात है, वहाँ पर अभी भी धन है, निकालने के नियद से दी जाता है, और यदि कुछ गलत करता है तो वह वापस नहीं आता है, पताते हैं कि अगर कोई नियस जाता निकालने के लिए, वह लोट कर नहीं आपाता है, वहाँ पर इस दी जो अरे, मर जाते हैं लोग, एक चक्कर बतायाता कि एक पुर्या की मुंडी कटेल पड़ी ती, रात में गयोंगी कि भरगोग दी होगी, मुंडी कटेल पड़ी ती आपको बता दें कि पुर्याति भाग ने इटाय बेडी को राज इसमारग कोसित किया है, बेडी पर एक वोट भी लगाया गया है, लिका है कोई भी विक्ति इस बेडी को नुक्षान पहुंचाता है, नश्ट करता है, किसी प्रकार से खत्रे में डालता है, उसे एक साल की स खत्रावत के विक्ति को यहाँ पर चोकिदारी के लिए भी निक्ति किया है, लोको लैटिन के लिए खरगों से दीपक पांडे की रिपोर्ट